प्रेंड्स आपको मैं बतानी जा रहा हूं योनी से सफेद पानी आने के घरेलू उपाई तो स्वागत फ्रेंड्स हमारे इस चैनल लोटस एरवेदा इंडिया में आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्स्राइब नहीं किया हो तो किरपया सब्स्राइब कर लें ताकि स्वास्ते से समंधेत सारी जनकारियां आपको लागातार मिलती रहे लिव कोरिया या श्वेद प्रदर मिलाओं में एक बहुत ही आम बात है यह एक गाड़ी सफेद या पीले योनी स्राव के रूप में जाना चाता है जो मासेग धर्म चक्र या गर्भावस्ता के दोरान हो सकता है आम तोर पर यह कुछ दिनों से कुछ सप्ता तक रहता है ज स्राव में बिन्नता का कारण कैंसर का होना और हार्मोन में परिवर्तन हो सकता है इसके कारण स्राव अधिक पीला स्राव में दुरगंद या खुजली हो सकती है जो स्वस्थ्य स्थिती नहीं है यदि आप में से कोई समस्य से पीडित है तो कुछ सरल घरिलू उपचारों क मदद से आप इस समस्य से निजात पा सकते हैं तो वाई ये जानते हैं इनके बारे में लिवकोरिया का घरेलू इलाज है भिंडी भिंडी लिवकेरिया या श्वेत प्रदर के लिए काफी लोगप्रिये उपाय माना जाता है आप इसके लाभों के लिए अपने दैनिक भोजन में इस समची को शामिल कर सकते हैं बिंडी का उपयोग करके आप एक बहुत लोगप्रिय स्वस्त खुराक तयार कर सकते हैं लगभग 15 मेट के लिए 500 मिलिलेटर पानी में अच्छी तरसे कटी हुई 50 गराम बिंडी को उबा लें और 50 मिलिलेटर शहत के साथ इस मिस्रण को दि में भी साहता करते हैं आपको हर दिन दो केले खाने चाहिए ये स्वस्त मल त्याग में भी मदद करेंगे सफेद पानी का घरेलू उपाय करें धनिया के बीज से धनिया के बीजों का उपयोग भी सफेद पानी की समस्या के इलाज करने के लिए किया जाता है इस उपाय के ल क्रेंबेरी और अनार क्रेंबेरी और अनार ये दोनों फल स्वास्ति योनी बनाया रखने के लिए फायदमंध होते हैं क्रेंबेरी में एंटी माइक्रोबियल गुन होते हैं जो संकरमन से लड़ने के लिए बहुत अच्छा काम करते हैं हर रोज एक गलास बीना कटे हुए क् लगबग 800 मिलिलेटर पानी और 2-3 चम्मच चाउनलू से काढ़ा तयार कर लें और दैने ग्रुप से इसे पीएं लिख कोरिया का देशी इलाज करें मेथी बीजों से मेथी हार्मोंस के अस्तर को नियमित करने में मदद करती है जो महिला प्रजिनन परणाली के स्वस्त कारियों को बढ़ावा देते हैं यह योनी के आदर्स पीएक सस्तर को बनाया रखने में भी मदद करती हैं इस जड़ी बोटी का उपयोग करने के लिए आप मेथी के बीजों को रात बर पानी में भिगो कर रखें चानने के बाद इस पे को शेहत के साथ लें आप मेथी के बीज के पानी को वेजाइनल वास के रुप में भी उपयोग कर सकते हैं इसके लिए मेथी के बीज को रात बर पानी में रखें और सुबा बिसमेट के लिए उबाल लें और ठंडा करके उपयोग करें तो ये दो फ्रेंड्स योनी से सफेद पानी आने के घरेलू उपाए ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो किरप्या लाइक और शेर करना ना भोलें साथी साथ सब्सक्राइब करना भी ना भोलें ताकि इसी तरह की जानकारी आपको लगातार मिलती रहे अगर आपको स्वास्ते से समन देता कोई जानकारी चाहिए तो हमें कमेंट बॉक्स के द्वारा पुछ सकते हैं इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद